तो दूसरे चरण की सभी 20 सीटों के लिए चुनाओ का प्रचार थम गया कोलहान में 7 दिसंबर को वोटिंग होनी है जिसे लेकर सभी तयारियां पूरी कर ले गई है इसी के मद्दे नजर पूर्वी सिंभूम के जिलाधिकारी रवी शंकर शुकल से बात की हमारे समबाद दा दूसरे चरण के चुनाओ की वोटिंग का काउंटडाउन शुरू है चुनाओ प्रचार खत्म हो गया है जमशेदपूर पूर्वी चुकि काफी होट सीट माना जा रहा है मुख्यमंत्री का अपना निर्वास्टन शित्र है हमारे साथ खुद पूर्वी सिंभूम के जिला का प्रयोग जो है वो जो 48 आवर्स विफोर का सोपी है उसके अंतरगत प्रतिबंदित है इसके साथ साथ जो आदर साचार संगिता के प्रावधान है वो पुर्वत लागू रहेंगे और सभी विधान सबाज शित्रों में जो अन्य निर्देश हैं भारत निर्वाचन आयो जो वोटर विकलांग है या वोटरों के लिए क्या मौडल कितने बुथ हैं किस तरीके अब पूरे जिले में लगब 25 मौडल बूथ हैं इसके अलावा 25 हमारे सकी मद्दान केंद्र हैं जहापर की केवल महिला मद्दान कर्मी पृतिनिक्त हैं और इसके साथ साथ सभी मद्दान कंद्रों में रैंप की विवस्ता की गई है सभी मद्दान कंद्रों में विल्चेर उपलप्त कराए गया है जो हमारे दिव्यांग मद्दाता है उनके लिए वहनों की भी टैगिंग की गई है ताकि उनको वहन के माद्यम से भी मद्दान कंद्र तक लाया जा सके तो विभिन नुकर नाटकों के माधियम से तथा अन्यस्वीप अक्टिविटीज से मददाता जागरुकतारत के माधियम से भी लोगों को जागरुक करने का और इसके साथ साथ इस बार सहरी चेत्र के विसेज कर जो हमारे दो विधान सभाद चेत्र हैं 48 और 49 वहां पर बूत कम से कम असुविधा हो ये सुनिशित करने का प्रयास किया जा रहा है तो हम लोगों को लगता है कि इस बार आप एक शक्रित अच्छा मद्दान होना चाहिए जमशेदपूर पूर्वी जहरकन विधान सभा चुनाओं में सबसे हॉट सीट मने जा रहे हैं इसे के मद्दे नज़र यहां सुरक्षा को लेकर पुखता इंतजामात भी किये गए हैं इसे के मद्दे नज़र जमशेदपूर स्स्पी अनुप बिर्थरे सबाद की हमारे स्वामबाद दाता रिशिकेश ने इस वार क्या तैयारी है ज़रों की काफी हॉट सीट मना जा रहा है देखे जमशेदपूर में सुरक्षा के बहुत कड़े इंतजाम हम लोगोंने इलेक्शन को लेकर के किये हैं लगातार एक नॉमबर से आचार सहीता लगने के बाद से हम लोग तैयारियां कर रहे हैं चार दिन पहले ही सारे अर्धशनिक बलों की कमपनिया और जैप की कमपनिया जमशेदपूर में आ चुकी हैं जो कि बहुत ही इंटिरियर के जो हमारे नकसल प्रभावित क्लेश्टर से वहां पर हैं पिछले चार दिनों में उन्होंने लगातार चेकना का लगाने का काम एरिया डॉमिनेशन का काम रोड के सेनिटाइजेशन का काम और अपने नकसल प्रभावित बूथों को देखने का काम उन्होंने किया है इसके लावा शेहर में अभी अर्दसेनिक बलों की कमपनी हम लोगों ने रखी है जो कम्यूनली या पॉलिटिकली सेंसिटिव बूथ हैं लड़ाई जगड़े की संभावना रहती है उन में लगातार फ्लेग मार्च का काम चल रहा है अभी भी शेहर में कम से कम दस प्लेसिस ऐसे हैं जिन में CISF की फोर्सेज आर पी एफ या जो अन्य फोर्सेज हैं हमारी वो फ्लेग मार्च का का काम कर रही है 2300 से ज़्यादा ऐसे लोग हैं जिनको हम लोगों ने 107 के तहत शांती बेवस्ता बनाया रखने का नोटिस दिया है इन में से 500 लोग लगभग ऐसे हैं जिनको हम लोगों ने 116 का नोटिस दे करके और उनसे बॉन्ड भी भरवाया है कि वो कुछ गलत काम नहीं करेंगी 2300 से लोगों पर हम लोगों की विशेश निगा रहेगी साने में इनकी लिश्ट है और उस दिन अगर ये कहीं पर भी वोट देने के लावा अगर अपना वोट देने के लिए के वली ये जा सकते हैं के लावा कर ये कुछ भी गड़ बड़ करने के लिए जाते हैं तो इनको हम लोग तुरण डिटेन करेंगे शेहर में हम लोगों ने 11 क्यू आटीज का निर्मान किया है ये सारी क्यू आटीज मोटर साइकिल पर होंगी और इनके साथ रॉइट कंट्रोल के सारी एक्विपमेंट्स होंगी लाठी, हेलमेट, बॉडी प्रोटेक्टर, टीर गैस जब भी चुना चुकी सिंसिटिव बुथ है जोन है ये खास करके दोनों हाट सिट है, जो भ्रामक परचार चुकी परचार कैमपेंट तो बंद हो गया लेकिन जो सोचल मीडिया है, साइट के जरिए, जिस तरीके की आवो हबाँ फैलाई जाती है चुनाओ के वक्त में, वोटिंग के वक्त में, उसको लेकर क्या आप लोगों ने कुछ स्पेसल स्टाटिजी तेया है उसके लिए देखिए, अल्रेडी डिस्टिक्ट अड्मिनिस्टेशन के द्वारा MCMC का गठन किया गया है, Media Certification and Monitoring Committee, वो कमेटी उस पर निगाह रख रही है हम लोगों का भी जो सोशल मीडिया का मॉनिटरिंग सैल है, पुलिस का जो साइबर क्राइम पुलिस इस्टेशन में और हम लोगों की जो तकनी की शाखा में चलता है उससे भी हम लोग नज़र रख रहे हैं और वैसा कोई मामला हम लोगों को प्रकाश में आता है जिससे आचार सहीता को उलंगन हो या किसी कैंडिडेट पर जुटा आरोप लगाया जाए तो वैसे मामले में हम लोग करवाई अपने से भी करेंगे और अगर कोई शिकायत आती है तो उसमें हम लोग फायार दर्जिकर के आवश्चक करवाई करेंगे सुक्रिया तो जम्शेदपूर पूर्वी और पश्चमी सीट को लेकर प्रसासन की खासा तैयारिया है और उमीद की जारी कि जब वोटिंग का दौर सुबस साथ वैसे शुरू होगा तो शांती विवस्था के साथ साथ वोटरों का आकर्सन भी एक बड़ा मुख्य विंद होगा कैमरामेन राजीब के साथ रिसी केश कुमार न्यूज 11 जम्शेदपूर